प्सफ के डीजी बोले आता की गुस्पैट रोपने के लिए लाएं के टनल टेकनोलोजी कंगना रनौत को जान से मानने की धंकी फिल्म अबनेत्री की इश्रिकायत पर मनाली में केस दर्च प्रदान मत्री मोदी ने मिजोरम के सियम जोरम मन्थागा से की मुलाकात सुप्रीम कोड ने विजय माल्या के खिलाफ आफ मानना मामले में कहा हम अब और इंतजार नहीं कर सकते थे मायवती ने खिला जाती धर्म का काड़ बोली हमारी सरकार बनी तो तलित जाट मुस्लिम समाज का रखेंगे ध्यान नमस्कार मैं हूँ आपके साथ में श्वेतागर को आप देख रहे हैं प्राइम टीवी आई नज़र डालते हैं उत्तफधेश की कुछ कास खबरों पर उत्तफधेश में अगले साल शिरुवात में होने वाले विदान सपथ जुनाफ को लेकर बाती जंता पार्टी ने अपनी तयारिया तेश कर दी हैं इसके मदे नज़र बीजेपी के प्रूरे प्रदेश में कई बड़ी यात्रा है निकालेगी जहां जानकारी के मुताबिक 7 दिसंबर से पार्टी की पहली यात्रा निकाली जाएगी इन 6 यात्राओं के जरिये पार्टी अवद काशी, गुरकपोर ब्रिज, अपस्चिम यूपी और बुंदेल खंशेत को कवर करेगी विजेपी अपने इस यात्रा के जरिये मौजूदा सरकार की ओर से चलाई गई योजनाओं के बारे में सम्त को जानकारी देनी के साथ अपने कारेकरताओं में जोच परेगी। आगामे विदानसबा चुनाव की तयारे में जिटी बसपा सुप्रीमो मायवती ने मंगलबार को एक बार फिर साफ कर दिया है कि उनकी पार्टी सभी 403 विदानसबा सीटों पर प्रत्याशी उतारेगी। उन्होंने गडबंदर के सवाल पर ये बात कही कि मायवती ने कहा कि 2007 की तरह इस बार भी अगर उन्हें सत्ता मिलती है तो वह सभी वर्गों का ध्यान रखेगी। मायवती ने इस दौरान प्रदेश के केन सरकार पर भी निशान असादा। उन्होंने कहा कि दले तो आदिवासियों और पिछडों को आरक्षन बाबास साहे की देन है। लेकिन यूबी में आरक्षन को प्रभावियन करने की कोशिच की जा रही है। उन्होंने कहा कि केंद सरकार भी जाती गजन गणना नहीं करवा रही। खेल इस पर्दा कारिक्रम के समापन में शरकत करने आज केंदी मंतरी स्मिती रानी बुलंचेर के अनूप शहर इलाके के खालो और गाउं में स्थेथ स्टेडियम पहुची। इस दोरान इस प्रिती ने खेल में भाग ले रहे चाथ शात्राओ को संबुत करते हुए कहा कि हम उबरती प्रतिवाओं को बढ़ावा देनी की जरूरत है। उसके लिए ही सांसत खेल इस पर्दा का आयो जुन किया गया है। इतना ही नहीं प्रतियोगताओं में भाग ले रहे चाथ शात्राओं ने इस मृती के साथ सेल्फी बिली। इस खास अफसर पर स्टेडियम के संस्थापक मनोज प्रदान ने बताया कि बच्चों के लिए ये हमारी तरफ से एक अच्छी पहल की गई है। जिसके साथ ही बच्चों को स्पोर्ट में काफी आगे तक सपोर्ट मिलेगा। कॉंग्रेस की प्रदेश अद्यक्ष अजे कुमार ललू बिजन और पहुंचे यहाँ पहुंचकर अजे कुमार ललू ने एक प्रेस कॉंफरेंस की और प्रेस कॉंफरेंस के जरी बीजेपी सरकार पर जम का निशाना साधा उन्होंने कहा कि सरकार ने आम जंता को काफी जादा परिशान किया है और जब से यह सरकार आई है तब से सिर्फ महेंगाई बढ़ रही है इस बढ़ती महेंगाई ने लोग को जीना मुश्किल कर दिया है कि समिच्छा बैठा करने आया हूं आने वाले दो तारिकों मुरादा बाद में प्रतिग्या रही है का योजन होना स्मिच्छित महां सची उदिदी प्रियंका गांधी जी उस सभा को संभोजित करेंगी और मैं समझता हूं जिस तरह उत्तर प्रदेश में होूं काल के सब्सक्राइब अपनी जान गवाए हैं सिता कि कांग्रेस ने जो प्रतिग्या यह विश्यों को मुद्व को उत्रपदिश की जंता के सामने का काम मद्system सब्सक्राइब करेंगे और इस दोरान योगी यहां जनता को भी संबोधित करेंगे और कहीं पर यूजनाव की सौगात भी देंगे उनके दौरे से पहले जिलाद्धियक्ष समयत कई नेताओं ने सगरी तैसील के जूनियर हाइ स्कूल का निरिक्षन किया जहां भाजपा जिलाद्यक्ष दौरुकुमार सिंग ने बताया कि मुख्यमंतरी योग्यात नात पास दिसंबर को सगरी विदान सभा में आएंगे और कई उजनाव का शिला नियास करेंगे मुख्यमंतरी के अगमन की जानकारी होते ही जनपद के आलादिकारियों के साथ कार करता भी सभाकों सफल बनाने के लिए जी जान से चुट गए हैं फरूखाबाद के महला राजीव गांदी नगर में जिला कारियाले पर प्रताप गड़कुंटा से लगता छे वार विधायक रहे रगुराज प्रताप सिंग्गी तीन साल पहले बनाई गई पार्टी जन सत्त दल लोकतांतरी का आज स्थापना दिवस मनाया गया इस हम मौके पर पूरे जन्पद में जंक संकल पर सेवा दिवस के रूप में मनाया गया इस दुरान पार्टी जिला प्रधान महासचिव मनोज सिंग्ग ने कहा कि फरूखाबाद में पूरे दमखम के साथ पार्टी चुनाव लड़ेगी आज 30 नवंबर 2018 को पार्टी का जन्सरता दिल लोकतांत्रिक नाम से गठन हुआ था आज तीन वर्स पूर्ड हो गए हैं जिसके पलच में सेवा संकल्प दिवस के रूप में इस्थापना दिवस को मनाते हैं जिसमें आज प्रदेश नेत्रत के दिशाण निर्देश के क्रम में पार्टी का जन्डर वार्ड और पार्टी की गोष्टी और सोसित बंचित समाज के लोगों की मदद करना हम लोगों का प्राथ मित्ता में है इसलिए आज इस पलच में हम लोगे आगरा में बीते दिनों लूट की घटनाएं बढ़ती जा रही हैं जिसको देखते हुए एससपी आगरा के निर्देश पर इसपी सिटी ने टीमों का गठन करके फाइनेंस कंपनी के कर्मचारी से लूट का खुलासा करते हुए मुराना से पाँच हजार का इनामी बदमाश को गिरफतार किया वैपरादी के पास से लूटा हुआ मुबाइल डिवाइस और दस हजार रुपे भी परामत की है अपरादी पर पहले ही तेरा मुकद में अनिराजों से भी दर्ज हैं वैएस पी सिटी ने इससे पहले भरे बाजार में चांदी की लूट का खुलासा करके कबजे से 37 किलो चांदी बरामत की है और दो लोगों को गिरफतार करके जेल भेज दिया है वादी अन्सुल वर्मा, पुत्रसी अनिल वर्मा के तहरीर पर कोतवाली पुलिस ने मुकजमा पंज़कृत किया जिसमें उन्होंने बताया था कि उनकी 37 किलो की चांदी चोरी हो गई है और उन्हें ने ये भी जाहिर किया था कि बाहर इस कूटी पे बैठा एक वेक्टी दो घंटे से जज़ार कर रहा था वो सकता ये घटना उसी ने की हो उसके बाद पुलिस हरकत में आई पूरे CCTV कैमरे खंगा ले गए इससे हमें इनके फुटेज मिलें और फुटेज के अधार पे कोटवाली सीओ कोटवाली की निर्टित्त में इसे चोटवाली और उनके टीम बनाई गई और टीम ने अच्छा कारे करते हुए कल रात्री में दोनों चोर को साथ में पूरे माल को बरामत किया है जो 37 किलो चांदी है लगवक 37 किलो बरामत की गई है और दोनों को गिरफटार किया गया है दो लोग गिरफटार किये गए हैं उनका नाम है फतेपुर के हुसायन गंधाना परिसर में पांस दिनों से लापता युवक के परिजन और ग्रामिडों ने धर्ना देते हुए पुलिस पर लापरवाही का आरूप लगाया है ये प्रदर्शन कांग्रेसी नीता शिवा कांत तिवारी के डितत में थाना गेट के सामने हुआ और साथ ही कारवाई की मांग भी उठाई है जबकि पुलिस के उच्छादिकारियों के आश्वासन के बाद ये धर्ना खत्प कराया गया सारन पुजला इस्पिताल में राश्टी स्वास्तमिशन के तहेत समविदा कर्मचारियों ने मुखी चिकित साधिकारी के ऑफिस का घिराप करके सामान का काम करने समान वेतन की मुखी मांगे को लेकर अनिच्छत काल तक हरताल करने के लिए कमर कसली है इन सबी समविदा कर्मियों का कहना है कि हम लोग तकरीबन आठ साल से विभाग की लगातार सेवा करते आ रहे हैं ऐसे में हम भी पर्मनेट स्टाफ के सामने ही विभाग के अंदर काम करते हैं फिर हमको समान वेतन क्यों नहीं दिया जाता ये हमारी जायज मांग है जिसको हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री को मान लेना चाहिए निर्देशों के अनुसारी उन्हें कुछ चेंज हो सकता है तो हमारी इस तरपन नहीं है इन्होंने मेरे को व्यातन दिया है हम पहुंचाने के शायचन पर हमारी कुछ लंबे समय से मांगे चली आ रही है वाई साथ सुत्री हमारी मांगे हैं जो हमारे परदेश अध्यक्ष सागुर महिंग परताब जी हैं उन्होंने कल मिशन निदेशक से वार्ता करनी चाही थी लेकिन मिशन निदेशक जी ने महापरबंदक जो है माना सुन्चादव नोंने नामित किया उनके सामने हमारे परदेश अध्यक्षन लखनव में मांगे रखी करी कल हम लोग लखनव थे मैं सुबह तीन बजे लखनों से पहुंचा हूं उन्होंने हमारी मांगे नहीं मानी और सिर्फ आस्वासन दिया जिससे हमारी परदेश कमेटी संतुष्टनी हुई और आज पूरे परदेश में 75 जिलों में कारिया बहिसकार कर दिया गया हम दरने पर बैटे हैं क्योंक कि विश्टनों से चली आ रही हैं कहीं साल से चली आ रही हैं और सरकार दोरा वो नहीं मानी जा रही है हम लोगों को लगबग आठ साल कांटेक्ट बेस पर काम करते करते हैं और ना कचैरी परिसर में नाले की सफाई से संतुष्ट वकीलों ने डियम से शिकायत की थी जिसका संग्यान लेते हुए डियम कचैरी परिसर पहुंचे गए जमिदारों की लापरवाही से नराज डियम कुमार ने खुद नाले की साफ सफाई करने लगे जिसके बाद नराज डियम ने कारवाहा की उसत्ति प्रीत सिंग को जम कर फटकार लगाते हुए कहा कि अगर लापरवाही बिले तो निलंबन की कारवाही होगी सुल्तानपुर में जिला गन्ना अधिकारी कारियाले के सामने लगतार आठवे दिन भी किसानों का प्रदशन चलता रहा जिसके बाद आज किसानों ने अपना गन्ना फूक कर नाराज गी चताते हुए आरूप लगाया कि जिले के एकलोती चीनी मिल के बजाए जिनना गल अधिकारी साथ गाट के चलते बारापंकी के हैदर गड की प्राइवेट चीनी मिल में गन्ना भीजने का दबाब बना रही है गन्ना किसान इसके लिए पिछले आठ दिनों से प्रदशन कर रहे है लेकिन प्रिशासन हाथ पर हाथ धरा बैठा है जिसके बाद आप किसानों ने 7 दिसंबर को बड़े आंदोलन की भी चतावने दी है इसके बोलाइवेट चीनी मिल में पिछल्टानपर को बंद करने की नेथ है लेकिन हम किशान प्रिशान संकल्प लिए है अपना गन्ना हैदर्गड मिल पें नहीं देंगे अपना गन्ना फूंपने का काम करेंगे और आयंधि ने अंदोलन चलता रहा गन्ना जलता रहेगा और हम गन्ना अपना सुल्तान पुर्चीनी मिल को ही देंगे, हैदरगर को नहीं देंगे चंदौली जनपत के मुख्याल बटवाली गली में स्कूली बच्चों ने हजारों की संक्या मेने रेलिकार कर इस रेली में अलग-अलग स्कूलों के बच्चे शामिल रहे रेली का शुभारम भारत माता के चित्र पर मालयार पढ़कर और आर्थी करने के साथ हुई इस दोरान इस कूली बच्चों ने मठवाली गली से तिरंगा यात्रा लेकर देशभक्ती का नारा लगाते हुए चंदौली नगर का प्रमड किया बिजनौर के थाना बड़ापूर के धर्मवाला गाउं में 26 नमबर को बुजूर की हत्या कर दी गई थी जिसके बाद में तक बेटे ने थाना बड़ापूर में अपनी सौतेली मा के खलाफ हत्या का अरूप लगाते हुए तहरे दी थी हत्यारे बेटे ने पूश्टाच के बताया कि उसकी मा की तीन साल पहले मौत हो गई थी और आट महीने पहले उसके पिता ने दूसरी शादी कर ली थी जिसके कारण कुछ दिनों से उसका पिता उससे जगड़ा करता था और जमीन जादात को बेदखल कर घर से निकालने की 27 नवंबर को बढ़ापुर थाने में पृत्तम नाम के 27 वर्सी व्यक्ति की बलंट अब्यक्ट से हत्या की गए थी उसके बेटे कैलास ने अपनी सवतेली मा बचली के खिलाफ बाइस्तवा मुकदमा कायम करा था घटना का नावण एस्पी आरे सियो थानाप्रुहारी ने खुद्शोप्ति के साथ किया जो वादी है उसी ने अपने साले एवंग दोस्ट से मिल करके सिर में बलंट अब्यक्ट से चोड़ पहुचा करके हत्या किया हत्या का कारण मृतक की पत्नी का मृत्तु हो जाना एवंग बूसरी पत्नी से साधी करना और इसको शक्त था कि कहीं पूरी संपत्ति उसके पिता बचली के नाम न कर दें संपत्ति बचाने को देश से या आपसी कला मैन पूरी में आज यातायात महीना खत्म होने के अफसर पर इस शन नदी पुल पर लोगों को यातायात के प्रती जाकरू किया गया साथी मोटर साइकल रैली निकाल कर शेहर में लोगों को यातायात के प्रती जाकरू किया गया इस समों के पर शेत अधिकारी नगर अमर बहादूर निरिक शक्रियात अनिल कुमार सिंग और ट्राफिक पुलिस करमी भी मौजूद रहे राइबरली में अधिवक्ताओं और लेकपालो में जम कर हिंसक छड़ब देखनी को मिली है अधिवक्ताओं ने धानकरीद को लेकर लेकपालो पर उगाही का अरूप लगाते हुए कहा कि पैसे लेकर बंद कमरे में सत्यापन की रिपोर्ट लगाई जाती है जिसको लेकर वकीलों ने जम कर हंगामा किया हंगामे की सूशना मिलने पर पहुँची सीओ सिटी और पुलिस बल ने किसी तरह हंगामे को शान्त कराया अब यहां जो रेवनुव स्टाफ था उसके साथ में अधिवक्ताओं वंदू का कुछ बाद विवाद हुआ है और अधिवक्ताबंदू के जो विंदू थे उनको सुन लिया गया है साथ ही साथ जो रेवनुव डिपार्टमेंट के उनकरम्चारियों से भी पूछता जा रही है दोनों के मद में अगर किसी प्रकार के जो गलती की गई होगी साथ ही साथ इस चीज़ का ध्यान रखा जाएगा कि आगे से इस तरह के कोई जो है गलतिया ना हो चाहे वह अधिवक्ता पक्षों चाहे हमारे रेवनुव पक्षों आभी दोनों पक्षों की बाते सुनने के प्रांथ इसमें कोई आगे खरवाई के पार जो हमें जानकारी हुई है कि हमारे वकिल साथ धान की परचिव चुक लेकर को रिपोर्ट लगवाने गये थे उसी में उन्होंने कहा कि सिस्टम से आई है तो उन्होंने पूचा सिस्टम क्या होता है तो कोई वहाँ पर उनका दलाल टाइप आद भी था कहीं उससे मिलिये तब फिर हमारे पास आई है उसी बात को लेके तो तुम हमें हुई है और ज़ड़ा हुआ है जो हमें जानकारी हुई है कि हमारे वकिल साथ सारनपूर के देववन भारती किसान मंच के राष्टिय अध्यक्षिदेव इंतिवारी को लखनो में एक धमकी भरा पत्र मिला है जिसमें उन्होंने जान से मारनी की दमकी दी गई है दमकी बरा ये पत्र देववन दाक से भीजा गया है और इस मामले में सारनपूर के SSP आकाश दोमा ने बताया कि सोशल मीडिया के माद्यम से ये खबर सामने आई है जिसकी जाच में लखनो कमिशनरेट जुड़ गई है सोशल मीडिया के माद्यम से जानकारी मिली है कि लखनो कमिशनरेट में किसी वेक्ती ने शिकायद करी है कि उन्हें एक धमकी बरा पत्र मिला है वो उस पत्र की जाच संपूर जाच लखनो कमिशनरेट में की पुलिस दौरा की जा रही है यह भी ग्याद हुआ है कि वह पत्र देवन से पोस्ट किया गया है तो यदि लख्राओं कमिशनेट की पुलिस को कोई जो भी जाच में सही हो गुरकपुर के गीरा था नाशेतर के गाउं गुरॉली में ग्रहने वाले वरिदस रामचरण निशान ने भूमाफियाओं से परिशान होकर नयाई की गुहार लगाई है रामचरण ने बताया कि 2005 में पेंशन स्रीकृती कराने के नाम पर भूमाफिया विरिण शर्मा और वेद प्रकाश ने जाली प्रपत्र तयार करके प्रार्थी की जमीन को धुके से अपने नाम करवा लिया था जिसके बाद पेड़त ने सिविल कोट में मामले में धाखिल किया जो अभी नलम्मिद है बावजूद इसके बूमाफिया ने विवादित भूकंट और अन्ने को बिक्री करने वा मुझे को जान से मारने की यूज़ना बना रहे हैं जिससे बाद पेड़त ने नयाय और सुरक्षा की कोहा लगाई है मन्सूखी दाखिल कर दिया और इधर जो जो इधर कलेटरी का चारी सोसी फर्ष्ट वहां मुकतमा दावरान चल रहे है इसी के दावरान के बीच में हमारा काल संपती इतनी समय वह क्या कर रहा है कि वह संपती है इटावा जिले का जो राने वाला डीलर है आईए बिहार का डीलर है बहुत प्रापल्टी बढ़न डीलर है उसी के सामने से बेच लिया साथ लाक रूपिया का इतवार को लिया है एक करोड़ पचास लाक रूपिया बाके दस तारिक का उसका नियुक्तिक पाण है बांदा पुलिस ने एक संसनी खेज हत्याकान का खुलासा करते हुए दो आरूपियों को गिरफतार किया है हत्या के पीछे पुराने पारिवारिक रंजिश सामने आई है कुछ समय पहले हत्यारों के पिता के बड़े भाई मृतक ने कुछ साल पहले हत्या की थी जिसका बदला लेने की ठान बैठे दोसर के भाईयों ने हत्या की संसनी के जवारदात को अंजाम दे दिया अब कोतवाली देहात के पास एक खेत में गया प्रसाद का नर्मुंड पड़ा हुआ है नर्मुंड को देखकर रिसाने लोगों ने पूरे कटना करम की सूचना पुलिस को दे दी थी जिसके बाद पुलिस मामले की तफ्तीश में चुट गई है कोतवाली देहात अंतरगत 24 फरवरी को एक गुमसुदगी दर्ज हुई थी दो दिन बाद उसमें फिर फिर दर्ज हुई बाद में एक नर्मुंड बरामद हुआ था जिसका डिन ने परिच्छन कराए गया था और यह असपस्ट हो गया था कि यह जमाल पुलिस्थित गया प्रशाद का नर्मुंड है उसके बाद फिर इसमें लगातार हमारी पुलिस टीमें लगी रही और अभी प्रवाईरी नीच्छक द्वारा घटना का सफल अनावरन किया गया है दो अभी उत गिरत्तार किये गये हैं मोटर साइकल की बरामत की है और घटना का मोटीव यह है कि इनके बड़े पिता की बरस 1985 में हत्या कर दी गई थी उसी का बदला लेने के लिए इन लोगों ने यह थ्या कारिप की थी धड़ को इन्होंने बोरी में बात करके नदीम की किनारे गार दिया था जो बरसात में आने से निश्ची तरुप से बह गया होगा उत्यपदेश की अब तक की खबर में फिलाल बस इतना ही हो देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी हमस्कार झाल